हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। बच्चों आज की जो क्लास है वो रेजिडेंशियल स्टेटस का जो मैंने टेस्ट लिया था उसके answers मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। तो <clears throat> आओ दोस्तों डिस्कस करते हैं ये क्वेश्चन। जैसे एक क्वेश्चन है, you are required to determine the residential status of Mister Dinesh, citizen of India for previous year 23-24. Mister Dinesh is a member of crew of Singapore bound Indian ship carrying passengers international waters which left Kochi port in Kerala on 16 August 2023. देखो ये क्वेश्चन इंडियन सिटीजन का है जो कि इंडिया से बाहर जा रहा है as a crew member of Indian ship, और ये केस एक्सेप्शनल केस है। तो आपको इसका प्रेजेंटेशन कैसे देना होगा मैं यहां पर आपको मेंशन कर रहा हूं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। आप, आप इसका पीडीएफ, जो ये पीडीएफ है, आप डायरेक्टली मेरे Telegram चैनल से ले सकते हो। इसका पीडीएफ आपको मेरे Telegram चैनल से मिल जाएगा, ठीक है। और उसकी Telegram का लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब रेजिडेंशियल स्टेटस निकालना है तो कैसे लिखेंगे, तो राइट डाउन हेडिंग लिखते हैं पहले तो रेजिडेंशियल स्टेटस। मतलब अक्सर बच्चों को ये प्रॉब्लम रहती है, सर लिखना कैसे है, लिखना कैसे है। और आपने देखा होगा रिसेंटली मैंने बहुत सारी वीडियोस बना दी हैं कि लिखना कैसे है, रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे निकालना है, ठीक है। सबसे पहले स्टेप वन, वेदर रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। सबसे पहले तो हमें यही काम करना होता है कि वो रेजिडेंट है या नहीं। अब आपको पता है ना कि एक्सेप्शनल केस में कवर्ड है, तो आप पहले तो ये मेंशन करो, Mister Dinesh is an Indian citizen and crew member of Indian ship which goes outside India, ठीक है, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। कौन से प्रीवियस ईयर? 23-24। Thus, he is covered under exceptional cases where he needs to fulfill only one basic condition.
to be resident of India. Resident बनने के लिए सिर्फ एकमात्र कंडीशन पूरी करनी होगी, that is to stay in India for 182 days और more in relevant previous year. ठीक है जी। अब यहां पर आप, ठीक है, मतलब ये बात तो क्लियर हो गई है कि उसका स्टे इंडिया में 182 डेज होना चाहिए, तभी, तभी वो इंडिया का रेजिडेंट बनेगा। अब इसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, इसका टोटल स्टे देखना पड़ेगा इन इंडिया कितना है। स्टे इन इंडिया निकालने के लिए आपको देखना पड़ेगा total days of year minus जितना स्टे आउटसाइड इंडिया है वो हटा दो, तो आ जाएगा टोटल स्टे इन इंडिया। बोलो यस और नो। अब टोटल स्टे, टोटल डेज कितने हैं? अब देखो 23-24 वाला ईयर है, प्रीवियस ईयर 23-24 और 24 एक फरवरी में लीप ईयर होता है, तो ये तो हो गए 366 डेज। इसमें से माइनस कर दो जितना स्टे आउटसाइड इंडिया है। अब ये निकालना पड़ेगा, ये निकालना पड़ेगा। तो स्टे आउटसाइड इंडिया निकालने के लिए क्रू मेंबर के लिए कुछ और बातें भी थी। क्या थी? डेट ऑफ डेट, जिस डेट पर सीडीसी साइन किया, सो आपको लिखना होगा date of sign in of CDC to date of sign off of CDC. CDC मैंने यहां लिख दिया है, वैसे कंटिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट पूरा लिखना है। अब डेट आपको दे दी है 16 अगस्त 2023, बोलो यस और नो, से लेकर कब तक, 21 जनवरी 2024 तक, मतलब इस डेट से लेकर इस डेट तक आपका स्टे इंडिया में नहीं है, है ना। तो निकाल लेते हैं कितना स्टे बनाइए। तो बताओ अगस्त में 31 डेज होते हैं, 15 दिन तो आप इंडिया में थे, अब हमें बाहर निकालने, कितने बाहर है, तो वो 16 तारीख से बाहर है ना, तो 16 तारीख को बाहर मानेंगे। तो 31 में से 15 हटा दो तो क्या बनते हैं, 16। अगस्त में 16, सितंबर में 30, अक्टूबर में 31, नवंबर में 30, दिसंबर में 31, जनवरी में 21। तो ये जो टोटल स्टे बनता है ये निकाल दो, ये कितने बनते हैं, 16 plus 30 plus 31 plus 30 plus 31 plus 21, ये बनते हैं टोटल 159 डेज।
अब स्टे आउटसाइड इंडिया हो गया 159 डेज। अच्छा, ये तो माइनस करना ही है। अच्छा, इसके अलावा ना इसी क्वेश्चन के अंदर एक नई बात और लिखी है कि आप जून 2023 में कुछ प्राइवेट टूर के लिए भी 27 दिन के लिए बाहर गए थे, तो भाई वो भी दिन निकालोगे, भाई वो तो आपका प्राइवेट टूर था, इंडिया में तो नहीं थे ना, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो 366 माइनस 159 माइनस 27, यानी आपका स्टे 180 डेज रहा। तो बच्चों क्योंकि आपका स्टे 182 होना चाहिए था और आपका 182 नहीं बन रहा है, तो आपका आंसर यहां पर क्या बनेगा बताओ, यहां पर आंसर क्या बनेगा? Non resident. So Mister Dinesh is non resident of India since his stay in India, his stay in India is less than 182 days. That's it. क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? तो ये हमारा पहले पार्ट का आंसर होगा 5 नंबर के लिए, ठीक है, 5 नंबर के लिए। Step number 2, sorry step number 2 तो तब आएगा जब आप नॉन रेजिडेंट होते, रेजिडेंट होते, यहां पर तो आप रेजिडेंट हो नहीं। आगे आ जाते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2 है, मिस्टर प्रशांत एक इंडियन सिटीजन है जो कि ऑस्ट्रेलिया में सेटल्ड है, visits India for 100 days every year. अच्छा, during financial year 23-24 he visited India for total period of 200 days. Indian citizen India में अगर आ जाए, इंडियन सिटीजन इंडिया में आ जाए, ठीक है, और उसका stay on a visit 182 days होना चाहिए ना, 200 डेज है, तो ये तो इंडिया का क्या बन गया, रेजिडेंट बन गया। क्या बन गया इंडिया का? Resident. The purpose of his visit was to meet his family members who was settled in India and also for managing the business in Sri Lanka through his office in Chennai. आपको बताना है रेजिडेंशियल स्टेटस। मुझे एक बात बताओ, आप इंडियन सिटीजन हो, इंडिया में आ रहे हो ना विजिट, है ना, लो मैं आंसर नंबर 2 लिखने जा रहा हूं। हमें निकालना है रेजिडेंशियल स्टेटस। सबसे पहले तो हेडिंग लिखेंगे ही लिखेंगे, भूलना मत, ऑफ मिस्टर प्रशांत। अब बताओ, सबसे पहले तो हमें रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट निकालना है ना, तो स्टेप नंबर 1, वेदर रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। देखो आप चेक कर सकते हो कहीं डीम्ड रेजिडेंट की कंडीशन, बट देखो अगर नॉर्मली रेजिडेंट बन रहा है तो डीम्ड रेजिडेंट क्यों देखना है? डीम्ड रेजिडेंट तब देखना होता है जब आप नॉन रेजिडेंट बन रहे हो नॉर्मली। नॉर्मली मतलब बेसिक कंडीशन आपकी पूरी नहीं हो रही, बट यहाँ बेसिक कंडीशन पूरी हो रही है। इंडियन सिटीजन हो, इंडिया में आ रहे हो ऑन अ विजिट, और आपका स्टे इंडिया में कितना है 23-24 में 182 डेज से ज्यादा, तो आप इंडिया के रेजिडेंट बन जाओगे। लिखोगे mister Prashant is an Indian citizen and he has visited India during the previous year. He is covered under exceptional cases. He is covered under exceptional cases where he needs to fulfill only one basic condition, that is to stay in India for 182 days. और मोर। अब अगर हम देखें आपका स्टे इन इंडिया 200 डेज है, क्वेश्चन नहीं बोल दिया है, लिखेंगे since his stay in India is 200 days, thus he is resident of India. तो रेजिडेंट ऑफ इंडिया तो बन गया, बोलो यस और नो। अब क्या चेक करना है, step number 2, whether resident and ordinarily resident और नॉट, क्या आप इंडिया के आरओआर हो या नहीं। और ये चेक करने के लिए, ये चेक करने के लिए कि आप इंडिया के आरओआर हो या नहीं, आपको देखना होगा इसका पिछले सालों में क्या स्टे है। बेटा देखो 7 सालों में 700 दिन ही बनेंगे, 100 डेज का स्टे है ना, तो आपको लिखना पड़ेगा कि 7 सालों में वो वाली कंडीशन पूरी होगी नहीं। देयरफॉर मिस्टर प्रशांत लिख देते हैं, mister Prashant is coming to India every year for 100 days, thus he will not be able to fulfill the second additional condition. The second additional condition, जो कंडीशन पूरी नहीं हो पाएगी वो लिख दो, that is to stay in India for 730 days or more during 7 previous years immediately preceding the relevant previous year. Relevant previous year से पिछले 7 सालों में 730 दिन होने चाहिए थे। अब क्योंकि ये कंडीशन पूरी नहीं हो पा रही, क्योंकि मैंने ऊपर लिख ही दिया है, thus he is resident but not, not ordinarily resident of India. Done, done. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। अच्छा, अभी इसके अंदर क्वेश्चन ने बोला है टोटल इनकम भी निकालो, है ना, तो टोटल इनकम भी निकाल लेते हैं। Total income of mister Prashant. अब आपको बताना है क्योंकि वो आर एन ओ आर है तो उसके हिसाब से बताना है कि उसकी इनकम कितनी टैक्सेबल होगी कितनी नहीं। Income from business in Australia, control from Australia, accrue rise outside, receive outside, है ना, और कंट्रोल भी आउटसाइड, तो सब कुछ आउटसाइड, तो आर ओ आर को टैक्सेबल तो होगा बट आर एन ओ आर को नहीं होगा, तो यहां पर टैक्सेबल नहीं होगा। Next, income from business in Sri Lanka, control from Chennai, accrue rise outside but control Chennai से है ना, क्योंकि कंट्रोल चेन्नई से है तो ये इनकम इंडिया में R O R, R N O R के लिए क्या हो जाएगी, टैक्सेबल। हमें पता चल गया ये आर एन ओ आर है तो ये टैक्सेबल हो जाएगी। Short term capital gain on sale of share of Indian company, Indian company है ना, तो एक्रू राइज क्या हुआ, इंडिया, एक्रू राइज इंडिया हो गया तो 50,000 रुपए ये टैक्सेबल हो जाएगा। नंबर 4, income from agriculture land in Australia receive there, accrue rise outside, receive outside, सब कुछ आउटसाइड, ये टैक्सेबल नहीं होगा, तो भाई इसका आंसर होगा 16,50,000। डन। तो ये होगी टोटल इनकम। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 2 का answer. डन। क्वेश्चन नंबर 3 बच्चों, क्वेश्चन नंबर 3 में आपको मिसेस एक्स और मिसेस वाई सिस्टर्स बताई गई हैं, दे आर द फॉलोइंग, उनकी कुछ इनकम्स हैं। मिसेस एक्स सेटल्ड है 1984 से, ठीक है, कहां पर, बाहर मलेशिया में, तो वो नॉन रेजिडेंट हो गई। मिसेस वाई इंदौर में है 1992 से, यानी इंडिया में है, तो वो आर ओ आर हो गई। और उसके बेसिस पर आपको रेजिडेंशियल स्टेटस, आपको टोटल इनकम निकालनी है, computation of total income. But आपको थोड़ा सा शुरुआत रेजिडेंशियल स्टेटस के लिए लिखनी पड़ेगी। तो रेजिडेंशियल स्टेटस जो कि हमारा मेन आंसर तो नहीं है, बट लिखना पड़ेगा of Mrs X and Mrs Y.
लिख दोगे since Mrs X has been staying outside India and visits India only for 30 days in a year, in a year, thus she is unable to fulfill the basic condition. Therefore, she is non-resident of India. इसी तरीके से मिसेस वाई के लिए बात करते हैं। Since Mrs Y has been staying in India from the year 1992, therefore she must have fulfilled all basic and additional conditions. Therefore, she is resident and ordinarily resident of India. Done. तो ये तो हमने रेजिडेंशियल स्टेटस इसलिए निकाल दिया क्योंकि हमें टोटल इनकम निकालनी थी। अब हम लोग काम कर सकते हैं मिसेस एक्स और मिसेस वाई। अब मिसेस एक्स हमें पता है कौन है, मिसेस एक्स नॉन रेजिडेंट, और मिसेस वाई कौन है बताओ, आर ओ आर।
है ना। बस उसके बेसिस पर आपको अपनी इनकम फाइंड आउट करनी है, क्या आंसर होगा। पहला, income from profession in New Zealand setup in India, control India से है ना, ये लिख लोगे, स्टेटमेंट लिख लोगे, कंट्रोल इंडिया से है ना, तो नॉन रेजिडेंट को मिल रही है पहली बात, तो ये तो उसको टैक्सेबल नहीं होगी, उसको टैक्सेबल नहीं होगी, आरओआर को तो मिल ही नहीं रही। आगे बढ़ते हैं, profit from business in Delhi, business in Delhi हो गया ना, तो एक्रू राइज क्या हो गया, इंडिया, तो 80,000 टैक्सेबल, इसको भी टैक्सेबल। आगे आ जाओ, थर्ड, रेंट कंप्यूटेड है from property in Malaysia, deposit in bank at Malaysia, approve bank, accrue rise outside, receive outside, control outside, सब कुछ आउटसाइड है, तो नॉन रेजिडेंट को तो ये टैक्सेबल हो ही नहीं सकती ना, तो यहाँ पे होगा नहीं, यहाँ पे है नहीं। नंबर 4, dividend from PQR Indian company, ये क्या होगा, ये टैक्सेबल होगा, बिल्कुल होगा, एक्रू राइज इंडिया हो गया 15,000, 19,000। Number 5, dividend from Malaysian company receive in Malaysia, accrue rise outside, receive outside, control outside, तो इसको टैक्सेबल होगा नहीं क्योंकि ये नॉन रेजिडेंट है। आरओआर को हो जाएगा, जो भी उसको डिविडेंड मिल रहा है वो है 8,000। Cash gift receive from friend, भाई देखो 50,000 से ज्यादा है अगर, ठीक है, और आरओआर को मिल रहा है तो ये टैक्सेबल हो जाएगा। वैसे भी रिसीव इन इंडिया है, अगर एनआर को भी, नॉन रेजिडेंट को भी मिल रहा होता उसको भी टैक्सेबल होता। आगे, agriculture land, agriculture income from land in Malaysia, बताओ क्या करें। यहां पर मलेशिया की है ना एग्रीकल्चर इनकम, तो नॉन रेजिडेंट को तो टैक्सेबल होगा नहीं, रेजिडेंट वाले को टैक्सेबल हो जाएगा आरओआर। इसके अलावा पास्ट वाली इनकम को तो पास्ट में छोड़ दो, उसको तो भूल जाओ, तो इसलिए उन दोनों का कुछ नहीं करेंगे। Ninth, fees for technical services rendered in India, rendered in India services India में दी गई हैं, तो भाई एक्रू राइज इंडिया हो जाएगा, डीम टू एक्रू राइज इंडिया, तो इसको टैक्सेबल हो जाएगा। इसके बाद income from business in Pune, business in Pune, Pune India में एक्रू राइज इंडिया हो गया तो टैक्सेबल हो जाएगा 1,12,000, 1,15,000। आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती। Interest on debentures of Indian company, Indian company accrue rise क्या हुआ, इंडिया, तो क्या होगा टैक्सेबल 18,500 और 14,000। Short term capital gain on sale of shares of Indian company, ये क्या होगा, इंडियन कंपनी है तो एक्रू राइज इंडिया हो गया, तो ये भी टैक्सेबल होगा 15,000। Interest on FD with SBI in India, ये क्या होगा, ये भी टैक्सेबल हो जाएगा, तो यहां पर 52,000 का अमाउंट टैक्सेबल। डन, बस खत्म।
तो इनकम की बात करें तो ये हो गई eighty thousand plus fifteen thousand plus twenty five thousand plus one lakh twelve thousand plus eighteen thousand five hundred plus fifteen thousand plus fifty two thousand, ये हो गई three lakh seventeen thousand five hundred. ये होना चाहिए आपका आंसर, अगर ये है तो आपका सही है। Forty thousand plus nineteen thousand plus eight thousand plus fifty one thousand plus one lakh four thousand plus one lakh fifteen thousand plus fourteen thousand plus twenty five five hundred, three seventy six five hundred. तो ये आ रहा है थ्री सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड। ठीक है जी, तो ये हमारे टोटल इनकम आंसर आ गए, दैट्स इट। समझ गए बच्चों? तो आपको इस तरीके से अपना पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है और बाकी अगले टेस्ट के लिए तैयारी करो, अगले टेस्ट के, अगले टेस्ट को दो और फिर अगले टेस्ट की वीडियो पर देखो। ठीक है, मैं सजेस्टेड आंसर इसका दूंगा। Thank you, bye bye.